अगर आप भी मेरी तरह स्मॉल यूट्यूबर है तो आपको अपनी वीडियोस को रैंक कराने में काफ़ी प्रॉब्लम होती होगी, लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपनी वीडियोस को रैंक करवा सकते हो यूट्यूब पे, वो भी एकदम ईजिली। और कुछ केसेस में तो ऐसा होगा कि आपकी वीडियोस अपलोड होते ही तुरंत रैंक कर जाएगी, ये कितना अच्छा होगा। लेकिन आप उससे पहले बोलोगे भाई प्रूफ दिखा कि तेरी खुद की वीडियोज़ रैंक कर रही है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा अमेजॉन अफिलिएट मार्केटिंग, पहला कीवर्ड आ रहा है अमेजॉन अफिलिएट मार्केटिंग, और उसके बाद मैं डाल दूंगा यूट्यूब शॉर्ट्स। तो अब आप देखो इसमें मेरी वीडियोस रैंक कर रही है। यहाँ पे देखो एक ही वीक के अंदर लगभग 1200 व्यूज़ आ गए और मैक्सिमम व्यूज़ मुझे सर्च से आ रहा है, क्योंकि यहीं पे से लोग मेरी वीडियोस को डिस्कवर कर रहे हैं। मैं और भी कीवर्ड्स पे रैंक कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि मेरा चैनल अभी एक ही महीना हुआ ही और देख सकते हो आप मैं एकदम कॉम्पिटेटिव कीवर्ड जहाँ यहाँ पे बड़े बड़े प्लेयर्स खेल रहे हैं जिनके चैनल पे हज़ारों करोड़ों में सब्सक्राइबर है, वो लोग को मैं आराम से बीट कर पा रहा हूँ। आप देख सकते हो एंडी हफेल, इन लोगों के चैनल पर साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर्स है, तो भी मैं आराम से इनके साथ रैंक कर पा रहा हूँ। तो अभी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे आपको इस टाइप के कीवर्ड्स खोजना है जिसपे आप आसानी से रैंक कर सकते हो, because difficulty keywords पे यूट्यूब आपको रैंक नहीं कराता आसानी से। आपको कोई ऐसा कीवर्ड खोजना होगा जिसपे कंपटीशन कम हो। अब जैसे मैं आपको एक और कीवर्ड दिखाऊं, YouTube shorts and click bank, ये भी एक बहुत बढ़िया कीवर्ड है। देख सकते हो यूट्यूब के एल्गोरिथम में ऑलरेडी ये सेट है। तो इसमें भी देखो यहाँ पे मेरी पहली वीडियो ये रैंक कर रही है, उसके बाद फिर मेरी दूसरी वीडियो भी रैंक कर रही है। इसमें वो ऊपर नीचे होते रहता है, वो तो आप जानते ही होंगे, शफल होते रहता है हमेशा, लेकिन मैं रैंक कर रहा हूँ ये ही बहुत बड़ी बात है। Because यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरी दूसरी वीडियो रैंक कर रही है, यहीं पे देख सकते हो आप लगातार मेरी वीडियोस इन सब जगह पे रैंक कर रही है, यानी इसी वजह से मुझे लगातार व्यूज़ आ रहा है। एक ही महीना में मुझे अराउंड सात से आठ हज़ार व्यूज़ निकाल लिया है मैंने, और अभी हम लोग और तेज़ी से ग्रो करेंगे। तो जो मैं चीज़ें कर रहा हूँ वो एकदम प्रॉपरली कर रहा हूँ। तो आज मैं आपको टोटल पाँच स्टेप्स दिखाऊंगा जिसके वजह से आप नए चैनल को एकदम आसानी से ग्रो कर सकते हो। और इस स्ट्रैटेजीज़ की ये सबसे बेस्ट बात है कि आपकी वीडियोस जैसे ही अपलोड होगी वैसे ही तुरंत रैंक कर जाएगी। आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ना होगा कि एक महीना, दो महीना, पाँच महीना आप वेट कर रहे हो उसके बाद आपका वीडियो रैंक कर रहा है। आपकी वीडियो तुरंत ऊपर के पोजीशंस में दिखना चालू कर जाएगी। आज मैं आपको जो सॉफ्टवेयर दिखाऊंगा वो हंड्रेड परसेंट फ्री है, आपको एक भी रुपया पे नहीं करना है, लेकिन वो सॉफ्टवेयर हिडन है, ज़्यादातर लोग उनके बारे में जानते नहीं। वो सिर्फ एक दो ट्यूब बडी और विड I Q इसी के बारे में आपको बताएंगे, या फिर थोड़ा बहुत एडवांस हुआ तो सिर्फ गूगल कीवर्ड प्लानर के बारे में बता देंगे। बट वहाँ से या तो उनका पेड वर्जन अच्छा है या तो आपको उतना ट्रैफिक वहां से पता नहीं चल पाता है कि ओरिजिनली में कितना ट्रैफिक आ रहा है। लेकिन आज जो टूल्स बताऊंगा उससे आप बहुत सही से ट्रैफिक ला सकते हो, और मैं आपको पांच टिप्स भी दूंगा जिसके वजह से आपका वीडियो तुरंत रैंक कर जाता है जाकर के यूट्यूब में। लास्ट टिप यूट्यूब पे, पूरे यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया, वो मेरा पर्सनली जनरेटेड ही ट्रिक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यहाँ पे अफिलिएट मार्केटिंग, ऑनलाइन बिजनेस और यूट्यूब ग्रोथ, इन सब चीज़ों से रिलेटेड बात होती है।
स्टेप वन है फाइंडिंग लो डिफिकल्टी कीवर्ड। अब आप पूछोगे लो डिफिकल्टी कीवर्ड्स क्या होता है, तो बता दूं लो डिफिकल्टी कीवर्ड्स ये होता है जिसपे यूट्यूब पे सर्च अच्छा खासा है लेकिन उस पे कंटेंट बहुत कम लोगों ने बनाया, तो वहां पे आप तुरंत आराम से रैंक कर सकते हो। और जितने भी सॉफ्टवेयर जो ये चीजें आपको सही सही बताते हैं जैसे विड I Q, tube बडी, ये सब पेड वर्जन इनका अच्छा होता है। तो आप पूछोगे कि मैं क्या करूँ, तो यहीं पे मैं आपको एक सॉफ्टवेयर बताऊंगा जो कि एकदम हंड्रेड परसेंट फ्री है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो कोई अफिलिएट लिंक नहीं है, अगर आप चाहो तो गूगल पे जाकर टाइप भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको लिखना है एच सुपर टूल्स, ये एक यूट्यूब चैनल है H-EDUCATE- नाम का, उन्होंने ही ये टूल को बनाया है। ये बहुत ही बढ़िया टूल है, इसमें इंस्टाग्राम और भी सारी बहुत सारी चीज़ों से ये रिलेटेड होता है। लेकिन आज हम लोग सिर्फ youtube SEO के बारे में बात करें तो यहाँ पे एक बटन दिख रहा होगा आपको यूट्यूब लिखा हुआ, यहाँ पे यूट्यूब कीवर्ड टूल है ना, इस पे आपको क्लिक कर लेना। यहाँ पे आपको आना है और अपने कीवर्ड से अपने टाइटल से रिलेटेड कोई भी कीवर्ड लिखना है जिस भी चीज़ पे आप वीडियो बनाने वाले हो। जैसे मैं अगर क्लिक बैंक पे वीडियो बनाने वाला हूँ, अगर आप नहीं जानते क्लिक बैंक क्या होता है तो आप जाकर के चैनल को चेकआउट कर सकते हो, बहुत सारी हाई क्वालिटी वीडियोस बनी हुई है क्लिक बैंक पे। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो मंथली सर्चेज है सात लाख एक हज़ार है, यानी कि मंथली सर्चेज यानी पूरे महीने में इतने लोग इसे सर्च करते हैं। लेकिन अब आप देख सकते हो ये सब सब मीडियम डिफिकल्टी कीवर्ड है। लेकिन आप यहाँ पे देखो ये वाला जो कीवर्ड है how to promote ClickBank products, ये वाला कीवर्ड एकदम ही लो डिफिकल्टी कीवर्ड है। अगर आप इस पे अपने वीडियोस बनाते हो और अपने टैग्स में डालते हो, डिस्क्रिप्शन में यूज करते हो, तो आप तुरंत रैंक कर जाओगे। तो यहाँ से यही फायदा होता है। अब आप पूछोगे कि मैं तुरंत कैसे खोज लूँ कि कौन सा कीवर्ड लो डिफिकल्टी है, तो यहाँ पे आपको एक फिल्टर का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको बस जाकर के लो लिख देना है और उसके बाद इस वाले को क्लिक करना है दो बार, तो आपको देख सकते हो Russell Brunson low keyword difficulty, Rahul Manan low keyword difficulty, Ross Minchev low keyword difficulty, Franklin Hatchett, ये सारे लोगों के नाम है जिन जो यूट्यूबर्स है जो सिखाते हैं कि ऑनलाइन पैसा कैसे कमाया जाए और क्लिक बैंक पे जो वीडियोस बनाते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये कितना ज़्यादा प्रीमियम टूल है। आप, आप बोलोगे कि क्लिक बैंक पे नहीं, कोई ऐसा नॉर्मल टॉपिक पे, या फिर जैसे अगर मैं इसी वीडियो का रिसर्च करने का कोशिश करूँ तो मैं लिखूंगा youtube SEO, क्योंकि ये वीडियो youtube SEO से रिलेटेड है, मतलब ये वीडियो एडवांस SEO पूरा सिखा रहा जा रहा है कि कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा लो और उसके बाद इस मंथली वॉल्यूम वाले बटन पे दो बार क्लिक करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो Google keyword planner low keyword difficulty, उसके बाद video marketing low keyword difficulty, how to do keyword research. देख रहे हो आपको एकदम आपके सामने ही टैग्स मिल जा रहे हैं। अब आप पूछोगे मैं इन टैग्स को कॉपी कैसे करूंगा, अगर आप फोन से कर रहे हो तो आपको थोड़ा प्रॉब्लम होगा, लेकिन आप मैनुअली लिख भी सकते हो इन कीवर्ड्स को किसी नोट्स वाले जगह पे, वहां से फिर बाद में कॉपी कर लेना। उसके बाद मैं Google keyword planner, video marketing, how to do keyword research, उसके बाद how to do YouTube keyword research, audience retention, YouTube keyword research 2021, how to do keyword research for YouTube videos, small YouTuber support, इन सब कीवर्ड जो जो मेरे मतलब के कीवर्ड्स हैं जो और लो डिफिकल्टी है उनको मैं कॉपी कर लूंगा। आप चाहो तो हाई डिफिकल्टी कीवर्ड्स पे भी वीडियोस बना सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम ये होगा कि आपके हाई डिफिकल्टी कीवर्ड्स पे ऑलरेडी बड़े बड़े प्लेयर्स खेल रहे होंगे और वहां पे आप रैंक ही नहीं कर पाओगे। अब मैं गूगल डॉक्स खोल लूंगा, गूगल डॉक्स यहाँ पे आपका खुल जाएगा। आप चाहो तो फ़ोन में एक नोट्स नाम का जगह होता है, मैं ये जो पहले से लिखा हुआ है इसे डिलीट कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे मैं इन कीवर्ड्स को पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो तुरंत ही सारे keywords, low difficulty keywords paste हो चुके हैं। अब मैं इन्हें ही अपने टाइटल में यूज़ करूँगा और टैग्स में यूज़ करूँगा। तो अगला जो सेकंड स्टेप होता है वो है राइट एसईओ ऑप्टिमाइज टाइटल्स। अब आपको ऐसा टाइटल लिखना है जो कि ऑलरेडी कीवर्ड रिसर्च में आ रहा है, तो मैं ऐसे ही टाइटल लिखूंगा। ये वाला जो टाइटल है मैं इसे उठा लूंगा और यहाँ पे पेस्ट करूंगा। उसके बाद आपको टाइटल बनाना पड़ता है। अगर आप टाइटल बनाना नहीं जानते हो तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, तभी आपको समझ में आएगा कि बढ़िया टाइटल बनाया कैसे जाता है। उसके बाद मैं इस पर लिख दूंगा यूट्यूब। सब आप अच्छे से बड़ा कर लेना ताकि ऑडियंस उस पर क्लिक करे जब उसका आपका वीडियो देखे तो। अब आप देख सकते हो यूट्यूब कीवर्ड रिसर्च 2021। अब आप एक डंडा लगा लेना या फिर आप कोई भी डैश यूज़ कर सकते हो ताकि यूट्यूब को पता चल जाए कि ये दो अलग अलग कीवर्ड्स हैं। उसके बाद आप यहाँ पे ये डाल देना गूगल कीवर्ड प्लानर हो गया। उसके बाद ये देख सकते हो हमारा पूरा टाइटल बनना तैयार हो रहा है इसी के सामने, आपके सामने ही आप देख सकते हो हमारा टाइटल बनना तैयार हो रहा है आपके सामने ही। उसके बाद गूगल कीवर्ड प्लानर हो गया। उसके बाद आप जो यूट्यूब कीवर्ड टूल्स है जैसे कि ट्यूब बडी, मैं इनका नाम डाल दूंगा और वर्सेस विड I Q हो गया। मेरा टाइटल तुरंत तैयार हो गया है। ट्यूब बडी वर्सेस विड I Q इसलिए डाला गया because मैं ट्यूब बडी भी आपको अभी यूज़ करना दिखाऊंगा कि ट्यूब बडी को यूज़ कैसे किया जाता है अपने वीडियोस का एसईओ करने के लिए। हमारा थर्ड स्टेप है राइटिंग एसईओ ऑप्टिमाइज्ड डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे आपको फिर से ये हमारा टाइटल हो गया आज का। उसके बाद यहाँ पे मैं लिख दूंगा डिस्क्रिप्शन। अब ये डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको आपको ऐसा डिस्क्रिप्शन लिखना है जिसमें ये सारे कीवर्ड्स अंदर में आ जाए। जैसे मैं लिखूंगा how to do keyword research for YouTube in 2021। यहाँ पे अब हम लोग और लिखना चालू कर देंगे यूट्यूब कीवर्ड रिसर्च 2021। ये सारे कीवर्ड्स को आपको इसमें अंदर में घुसा देना है यहाँ पे, ताकि आपका जो ये है वो स्टफिंग बढ़िया तरीके से हो और आपको व्यूज़ तुरंत मिलना चालू हो जाए। यहाँ पे आप स्मॉल यूट्यूबर सपोर्ट इसे भी अपने डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हो और आपको इससे एक पैराग्राफ बनाना होगा। यहाँ पे मैं आपको उतना टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आप पैराग्राफ अपने से बना सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं अपने डिस्क्रिप्शन का पैराग्राफ कैसे बनाता हूँ तो आप मेरी कुछ वीडियोस में पैराग्राफ बना हुआ है, आप जा करके चेकआउट कर सकते हो। उसी वजह से आपकी वीडियोस गूगल में रैंक करना चालू कर देती है। और हमारा फोर्थ स्टेप है राइटिंग सिक्स हैशटैग्स। अब आपको यहाँ पे मैं हैशटैग लिख के दिखा दे रहा हूँ कि इस वीडियो का जो छः हैशटैग होगा वो ये होगा। आपको छः ही हैशटैग डालना है, उससे ज़्यादा हैशटैग मत डालना। youtube SEO, उसके बाद एसईओ, उसके बाद टाइटल, उसके बाद टैग्स।
उसके बाद डिस्क्रिप्शन, जो भी चीज़ आपके वीडियो से रिलेटेड हो आप उसे यूज़ कर सकते हो अपने हैशटैग्स में। उसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हो, एक लॉन्ग टेल हैशटैग लगा सकते हो, youtube seo 2021। अब हम लोग आते हैं लास्ट पार्ट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट हो जाता है, क्योंकि इसके बारे में कोई बताता ही नहीं है आपको, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को इससे पता ही नहीं है। तो अब आपको अपने वीडियो का बैकलिंक बनाना है। बैकलिंक क्या होता है अगर मैं बता दूं तो बैकलिंक यानी दूसरा वेबसाइट आपको रेफर करता है। अगर आपको नहीं जानना है बैकलिंक क्या होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा ये सब समझाने में बैकलिंक क्या होता है। बस इतना जान जाओ, एसईओ में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है बैकलिंक, आपकी वीडियोस तुरंत रैंक करने लगती है गूगल में और इवन यूट्यूब में भी। तो अब जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं अपनी वीडियो को उठा लूँगा, ये देखो यहाँ हमारी वीडियो रैंक कर रही है। यहाँ पे इसे अब हम लोग खोल के इसे पॉज कर दूंगा और यहाँ से शेयर बटन पे कॉपी करना है आपको। यहाँ पे कॉपी हो जाएगा ये। आप फ़ोन से भी कर सकते हो, फ़ोन में भी आपको कॉपी लिंक का ऑप्शन आ रहा है, या फिर अगर आप व्हाट्सएप पे सेंड करके भेजना चाहो तो वो भी कर सकते हो। आपको एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में FREE BACKLINK GENERATOR के नाम से, उस लिंक को आपको कॉपी करना है। वहाँ पे आप सीधा क्लिक कर देना, आप रीडायरेक्ट हो जाओगे और उसे लिंक को यहाँ पे आपको पेस्ट करना है गूगल में। जैसे ही पेस्ट करोगे एक बैकलिंक खुल जाएगा। यहाँ पे आपको अपने वीडियो का लिंक पेस्ट करना है। यहाँ पे हम लोग गए थे, यहाँ पे शेयर के बटन पे क्लिक किया, वीडियो का लिंक कॉपी किया और यहाँ पे आपको लिंक को पेस्ट कर देना ला करके और सबमिट कर देना है। अब आप देखना यहाँ पे आपका बैकलिंक बनना चालू हो गया। इस वीडियो पे अगर मैं इस लिंक पे क्लिक करूँ, ये लिंक ब्रोकन है। दूसरे वाले पे क्लिक करूँ, ये भी ब्रोकन है। अब आप देख सकते हो हमारी वीडियो दूसरे वेबसाइट्स में जाकर के एम्बेड हो गई है और वो भी पूरा एकदम सारे एसईओ के साथ। तो इसकी वजह से आपका गूगल में आप तुरंत रैंक कर जाते हो। यूट्यूब को लगता है कि दूसरे वेबसाइट्स आपको रेफर दे रहे हैं। आप थोड़ा देर वेट कर लेना, लगभग 15 से 20 मिनट के अंदर यहाँ पे सारे में सक्सेस लिखा जाएगा और इसी तरीके से आपका बैकलिंक बन जाता है। अगर आपको ऐसे ही एडवांस्ड एसईओ टेक्निक्स और मेक मनी ऑनलाइन से रिलेटेड कंटेंट चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। फिर कल डालूंगा वीडियो, वो वीडियो को पूरा देखना, बहुत ज़्यादा मस्त वीडियो बनने वाला है। लगभग एडिट हो गया है, लेकिन थोड़ा सा एडिटिंग लास्ट का बाकी है।